ओम स्यंति, बाबा ने हमें सुक भरा जीवन दिया है, हम परमात्म प्यार को पाकर निहाल हो गए हैं, इस्वरिय सुखों से त्रप्त हो गए हैं, जनम जनम हमने भोतिक सुख प्राप्त किये, लेकिन अब इस्वरिय सुख पाकर भोतिक सुखों की और से लगाओ भी समाप्त होता जाता है, आईए हम सभी इस्वरिय सुखों से अपनी जोली भरें भगवान सुख बाट रहा है भग्य बाट रहा है और हमें अपने को इन सुखों में इतना वर्पूर करना है ताकि हम द्रस्टी देकर ही दूसरों को सुख ही कर सकें उनके दुखों का निवारन कर सकें तो इसके लिए ध्यान दें हमारा चित परेशानियों में न रहता हो मन पर कोई बोज न छाया हुआ हो पिशे स्टूप से जिस बात की हम बार-बार याद दिलाते हैं कईयों का पास्ट बड़ा कड़वा रहा है अपनोंने धोखा दिया है अपनोंने मिस्विहेव किया है अपनोंने हार्ट को बहुत हर्ट किया है अपनों से बड़ा कस्थ पहुंचा है प्यार की बज़ाए नफरत मिली है दी है अच्छाई मिली है बुराई किसी को अपने प्रिये जनों की अकाल नत्यु देखनी पड़ी है किसी को सभी छोड़ कर चले गए है पास्ट के कारण कई आत्माएं वर्तमान इस्वर्ये सुखों से भी वन्चित हो जाती है नहीं, अब समझदार बने अब अपने विवेक को जागरित करो जो बीत गया, वो अब नहीं आएगा और ये बात बार बार याद करके अपने चित को स्यांत करो जो कुछ मेरे साथ हुआ, उसके जिम्मेदार मेरे कर्म ही है लेकिन इससे बहुत परिशान भी न हो जाएं कि मैंने इतने पाप क्यों किये, वो समय सा था किसी ने गलत संग में जाकर पाप किये किसी ने तंत्र मंत्र के द्वारा बहुत पाप कर लिये, दूसरों को परिशान किया किसी ने दूसरों को धोका दिया अपने बुरे व्यवार से दूसरों को डिस्टर्ब किया उनकी खुशी छीन ली, उनके तनाव को बढ़ा दिया किसी ने हिंसाएं बहुत की कोई मांस मदीरा का सेवन बहुत करते रहे ये सब किया है लेकिन अब समय पूरा हो गया अब तो हमें इस वरिये पत पर चल कर पास्ट को भुला कर अपने को पूरी तरह इस वरिये सुखों में ले आना है मन पर कोई बोज भी नहीं रखना है वर्तवान का बोज भी नहीं ये बात बहुत अच्छी थरह पक्की कर दें इस समय हमारा खुदा दोस्त सर्व शक्तिवान हमें निरंतर मदद करने को तयार है हमें साथ दे रहा है हम ये याद करें बार बार स्वयम भगवान हमारा साथी है सर्व शक्तिवान हमारे सिर के उपर छत्र छाया है इससे अनेक बोज समाप्त हो जाएगे लेकिन जब हम उलजनों में इतने उलज जाते हैं कि बाबा के साथ को भी बूल जाते हैं तो उनकी मदद से भी वन्चित हो जाते हैं इसलिए इस बात पर विशेश ध्यान दें स्वयम भगवान हमें मदद कर रहे हैं और बुद्धीमान वही है जो उसकी मदद का फायदा उठाए जैसे लोकिक माबाप अपने बच्चों को निरंतर मदद करते हैं लेकिन बच्चों को इसका आभास बहुत कम रहता है माबाप बच्चों के लिए सर्वस वलिहार कर देते हैं लेकिन बच्चे इस बात को रियलाइज नहीं करते और वो मावाप से सदा सिकायत ही करते रहते हैं, आपने हमारे लिए कुछ नहीं किया, वैसे ही हमारे मात पिता हमें निरंतर मदद करते हैं, हमें वर्दान देते हैं, समय पर समस्याओं का हल टच कराते हैं, समय पर समस्याओं को समधान करने का बल दे देते हैं स्वय मुपस्तित हो जाते हैं अधिक से अधिक मदद उनकी मिल रही है इसको प्राप्त करें और जीवन को परेशानियों में नहीं स्वमान में जीएं सारे बोज बाबा को अर्पित कर दें फील करें हजार बुजाओं सहित वो हमारे सिर पर छत्र चाया है और आज सारा दिन यही अभ्यास करेंगे मैं मास्टर सर्व शक्तिवान हूं स्वयम भगवान मेरा साथी है वो खुदा दोस्त है उसे बात करेंगे फ्रेंडली बात करेंगे उसको अपने साथ रखेंगे और अनुभव करेंगे वो हमारे सिर पर सदा ही छत्र चाया है ओम स्यांति